अगर आपके पास कोई old mobile phone है, तो आप उसे किसी को बेचने से अच्छा है, आप उसे Amazon पे exchange के बदले कोई new mobile phone ले लेजे, मतलब अगर आपके पास कोई पुराना mobile phone है और आप नया mobile phone लेना चाहते हैं, तो बहुत लोग क्या करते हैं, कि पहले पुराने वाले mobile को बेचते हैं और उसी पैसे को जोड़के एक new mobile phone किसी शौप पे जाके ले लेते हैं, तो आपको बेचने में पहले दिक्कत होगी, फिर आपको कुछ दिर इंतिजार करना होगा, तो वो जाके आप पर्चेस करेंगे किसी शौप शे, तो आपको क्या करना है, Amazon अप्लिकेशन से आप किसी भी mobile को exchange offer में खरी सकते हैं, जैसे आपके पास कोई old phone mobile phone है, आप जैसे realme 8, realme 8 pro लेना चाहते हैं, तो आप उस पे जाके अपने पुराने mobile phone को वहाँ sell कर दीजे, वहाँ पर प्राइस भी दिखा दिया जाएगा, कि आपका ये पुराना वाला mobile phone कितने में लिया जाएगा, और उस new वाले mobile में कितना discount मिलेगा, मतलब जैसे आप 20,000 का mobile ले रहे हैं, और आपका कोई old phone है, जैसे आपका Samsung Galaxy J2 हो गया, Vivo का हो गया, जो की 10,000 के अंदर है, तो उसका आपको rate जैसे Vivo का है, और उसका new mobile phone 10,000 का है, तो आप उसे exchange कर रहे हैं, तो आपको 4000-5000 के बीच में उसका off मिल जाएगा, मतलब एक discount मिल जाएगा, मतलब वो 20,000 के mobile में आपको 4-5,000 discount मिलेगा, और वो mobile आपको सिर्फ 15-16,000 तक का पड़ेगा, तो यहाँ पर आप exchange offer का फायदा उठा के new mobile phone ले सकते हैं, तो चली जानते हैं, यह काम कैसे करते हैं, तो चली चुरू करते हैं, सबसे पहले आप अपने mobile में Amazon application को download कर लेंगे, यह application आपको Google Play Store पे मिल जाएगा, इसको जैसे open करेंगे, और उपर आप Amazon application को download कर लेंगे, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, Amazon, लिखने के बाद आप search पे click कर देंगे, यह application अगर आपको mobile में होगा, तो आप इसे open कर लीजे नहीं तो आप इसे install कर सकते हैं, जैसे कि आप देखने मेरे mobile में पहले से यह application है, तो हम इसे open कर लेते हैं, open करने के बाद जिस product को आप मंगाना चाहते हैं, उसको पहले search करिए, जैसे हम एक new mobile मंगाते हैं, तो हम realme 8 को search कर लेते हैं, search करने के बाद आपके सामने realme 8 का सार product जित्ते भी होंगे, color, variety सब आपके सामने आ जाएंगे, तो इसमें बहुत सारे, देखिए है realme 8 5G phone, और यह realme 8 renewed, जिसे मुझे यह चाहिए, आप इस पे click करिए, अगर इसके इस पे exchange offer होगा, तो इसको भी आपको देखना होगा, कि इस पे है की नहीं, तो यह देखिए 15 exchange का option होगा, अगर नहीं है तो इस पे आप exchange offer नहीं ले सकते, तो इसमें तो मुझे नहीं दिख रहा है, हम कोई और product देखते हैं, जैसे realme 8 pro, यह है 21,651 रुपए का, तो इसमें देखिए exchange your old phone का option है, तो यह 21,651 रुपए का mobile है, realme 8 pro, आपको यह exchange your old phone पे click करना है, choose phone to exchange, इसपे click करना है, फिर इसके बाद आपको select brand, आपका जो पुराना mobile है, जिससे आप exchange करना चाहते हैं, वह कौँ सा mobile है, उसको आपको choose करना यहां पर, जैसे मेरा Samsung का mobile है, पुराना, तो मैं Samsung choose कर लेता हूं, इसके बाद Samsung का कौँ सा model है, तो मेरे पास Samsung J2 है, तो हम इसको exchange कर करते हैं फिर आपको यहां पर इंटर इमाई नंबर डालना होगा जोकी आपके मोबाइल बैटरी को को निकालेंगे तो वह लिखा होगा अगर को व्य व कि आनको ऊप्यक्षी देखेंगे तो लिखा होता है इतना करने यह पे अचिछंज और दी आपको को 1650 रुपया ऑफ मि आपको payment करना होगा या तो आप online payment भी कर सकते हैं या तो आप उसको cash on delivery भी कर सकते हैं तो 21,651 का 1600 रुपया मतलब 20,000 के 20,500 रुपया के 20,000 मान लिजे कि आपको ये mobile 20,000 का मिलेगा आपको जब आएगा delivery वाला तो आपको ये mobile भी ले जाएगा पुराना वाला और आपको cash and delivery आप चूस की हुए है तो आप cash दीजे अगर आप online payment कर दिये तो अच्छी बात है तो इस तरीके से आप exchange offer का यहाँ पे मजा ले सकते एक तरीके से अगर आप किसी के पास जाएगा mobile बेचने तो और कम rate लगाएगा अगर आप यहाँ से लेंगे तो आपको और अच्छा दाम भी मिल सकता है अगर आपका वीवो ओपो है अगर आपकी mobile की कीमत दस जार थी तो आपको चार हजार पांच जार तक भी मिल सकता है मेरे एक फ्रेंड ने अपने वीवो वी नाइन को एक्सेंज करवाया तो उसको 41 ओका आफ मिला और वो एक new mobile finance करा गया यहां से आप finance भी करा सकते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए और आपके मन में कोई question है तो आप comment करके पूछ सकते हैं